हेलो गाइज आज यह वीडियो में आप देखने वाले हो लेन्वो एडियापट सलीम 5 को विद इंटल अल्टरा 5 प्रोसेसर के साथ दोस्तों जिए हाँ जो आपके सामने आप लैप्टोप आप देख रहे हो यह है इंटल अल्टरा 5 विद इंटल आर्क ग्राफिक के साथ जो की इंटल का एक नया प्रोसेसर है मैं आपको बता दूँ और इस प्रोसेसर की आज इस वीडियो में बात करेंगे कि आकर इस प्रोसेसर में आकर लेटेस्ट इंटल ने दिया क्या है और इस प्रोसेसर के साथ जो मॉडल है इस मॉडल के अंदर आपको क्या मिलता है तो इस वीडियो में आप बने रहना मैं डिटेल में आपको बताऊंगा तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके लुक की तो जो इसका लुक है यह आपका पूरी अ IPS डिस्पले है जो आप यह देख रहे हो और इसी में अगर आप 14 इंच वेरेंट में जाते हो तो आपको 400 निट की पैनल के साथ भी आपको वेरेंट मिल जाएगा अगर आप 14 इंच के साइज में जाएंगे तो अगर मेरे पास जो है यह आपका है 1610 इंच इसमें आपको मैं क्यों से मैं आपको आगे बताऊंगा पहले हम इसके पोर्ट देख लेते हैं तो आपको पहले के तरह इसमें भी आपको दो टैप सी पोर्ट दिये हुए हैं यह देख सकते हो जिस से आप दोनों से आप चार्जिंग कर सकते हैं डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं डिस्पले में आपको दूसरी तरफ आपको दो नॉर्मल यूस्वी मिलते हैं 3.2 जैन वन और इससे में से एक यूस्वी से आप आल्वेस ऑन यूस्वी है यानि इससे आप बंद लैप्टरोज से भी मुबाइल चार्ज कर सकते हो यह आपका मैक्रो एसडी कार्ड रीडर है और यहां प अब बात कर लेते हैं इसके कैमरे की तो कैमरे में जबर्दस फीचर दिया हुआ है पहले तो आप देख सकते हो यह कैमरा आपको प्रैवेसी लॉक के साथ आता यह देखिए और यह जो कैमरा है यह फूल एजडी कैमरा है विद आयार यानि आप इस में फेस लोक लगा सकते दोस्तों आपके फेस से ओपन होगा इधी मैं इसको बैंड करूँ तो देखते हैं कितना बैंड हो जाता है यह देखो दोस्तों यह आपका पुरा 178 डिगरी बैंड हो जाता है तो यह नहीं आपके हिंची भी आसे टूटेंगे नहीं अगर आचानक किसी ने से प्रैस कर द देता हूं आप इसकी जो टॉप बोड़ी देख रहे हैं यह वाली यह आपकी अल्मूनियम बोड़ी है तो आपको फिनिशिंग अच्छी मिलने वाली है और इसके सासत में आपको बदाता चलू इसका टच पैट जो है बहुत बड़ा टच पैट दियावा है देख सकते हो करसर इसको चलाने में आपको बिल्कुल भी परशानी नहीं आएगी इस लैप्टॉप में आपको इंटल को और अल्ट्रा फाइफ वन टू फाइफ एच प्रोसेसर मिल जाता दोस्तों मैं दिखा दिता हूं आपको करीब से यह पहले आप देख लो यह मोडल है और इसका पार्ट नमर है एट री डी सी ट्रिपल जीरो थी आइन अब अगर मैं बात करता हूं इसके प्रोसेसर की तो अल्ट्रा फाइफ में वन टू फाइफ एच फॉटीन कोर का प्रोसेसर आता है जिसकी तर्बो बूस्ट फ्रिक्वेंसी फॉर पॉइंट फाइव तक यानि आप सोच सकते हो इसमें जो प्रोसेसर है वह फॉटीन कोर का है जैसा कि हम आई सेवन में देखते थे अब इनके अल्ट्रा फाइफ में आ रहा है और आपको मैं दिखा देता हूँ रैम तो आप देखें रैम की फ्रिक्वेंसी इसके स्पीकर की रहें तो आपको 14 इंच वाले विरेंट में भी सेम रहेगा पिर हम बात कर लेते हैं इसके स्पीकर की तो इसमें आपको टू क्रोस टू ऑप्टिमाइज डूल भी ओडियो मिल जाता दोस्तों तो साउंड कुलेटी भी बहुत अच्छी है 57 वोटर की बैटरी मिल जाती है और डिस्प्ले अब बात कर लेते हैं डिस्प्ले की तो डिस्प्ले आप देख सकते हो 16 इंच की फूल एजडी है IPS पैनल है 300 निट में और 100 परसंट एस एस एर जीविए डिस्प्ले दोस्तों तो इसके जो डिस्प्ले है वह 100 परसंट एस एस आर जीविए यानि कला और रेकरेसी बहुत आपको एक दम नंबर बन मिलने वाली है और इसके साथ साथ इसमें जो टॉप बोडी बताए थी मैं ने अलमूनियम बताया थी आपको और जो बॉटम बोडी है यानि नीचे वाली यह वाली यह भी आपको अलमूनियम बोडी मिलती है दोस्तों तो बिल्ट क्वाल्टी बहुत अच्छी होने वाली है और इसमें आपको सेटिफिकेशन भी मिलता है मैं बता देता हूं आप ल software solution भी होता है लेकिन हार्डवर solution के साथ है यानि इसमें एक लेयर दी होई है जो ब्लूरेज को रिड्यूस करती है आपको वन येर की वरेंटी मिल जाती है विद प्रीमियम केर यानि आपको एक प्रीमियम सर्विस मिलने वाली उसका पर दोस्तों यस लाप्टॉप में आपको डीकों मिल रहे है वह वहांकिकि विकुल सामने के तरह हुँ चार वाट के उडाठोपको अचछे मिलेगी उन और Dazu ओडियो के साथ है इसके अलावा इसके अंदर आप देखोंगे कि आपको rapid charging मिल जाता है यहां पर mention है यहने आप इसे पंद्रह में चार्ज गरेंगे तो दो घंटे का backup मिल जाएगा अब मैं ले चलता हूं इसके camera में तुम camera में देखेंगे इसमें ultra 5 में नया क्या feature दिया है तो देखो मैं जब इसका camera पर open करूँगा तो camera में कुछ unique feature देवे हैं जैसे कि मैं open कर देता हूं कैमरा यह देखो यहां पर अभी मैं बैठा हूँ और यहां ठेक आप ऊपर देखोगे आपको एक feature नजर आ रहा होगा विंडू स्टूडियो एफेक्ट करके इसको यह दिया हम जैसे क्लिक करेंगे तो आपको नजर आएगा automatic framing आई contact background effects अब मैं camera में auto framing को on करूँगा यहां से तो आप देखना यह देखो यह मुझे जूम करके सेंटर में ला रहा है और actual में कहा हूं मैं यहां बैठाओं तो इस तरह के feature इसमें है दूसरा eye contact है आई correction के लिए और background effect है उसको भी मैं अभी करता हूं यह देखो कितना शार्प तरीके से इसमें background को blur कर दिया है तो यह से फिचर आप डिरेक्टली भी कर सकते हैं डिरेक्ट camera setting में जाके अब हम बात करते हैं इसके NPU की neural processing unit की जी यहां जो यह प्रसेसर है इसमें इंटल ने एक NPU भी डाला है जिससे आपको AI accelerate हो जाएगा यानि AI की फीचर से आपको बहुत भैतरीन मिलेंगे जैसे मैं आपको एक दिखा भी देता हूं अभी मैं टास्क मेनेजर ओपन कर रहा हूं तो आप देखोगे इधर आपको performance में आप जाओगे तो यह देखो क्या भी यानि यह क्या करेगा जब आप AI related कोई application चलाएंगे तो यह NPU AI को accelerate कर देता है यह एक हुमन्स बिंग की तरह work करता है तो जैसे हमारा mind work करता है कि किस चीज़ को कैसे करना है इसी तरह एक NPU भी डाल दिये गया है जिससे AI accelerate हो जाता है इस laptop की weight की बात कर लें तो यह 1.87 kg जी weight में आता है दोस्तों पीछे से भी मैं दिखा देता हूं इस laptop को यह पीछे से है single net की जगे double net कर दिया गया है यह इस laptop की feature से बाकी अगली वीडियो में ultra ultra processor के बारे में पूरे अच्छे से बात करेंगे और आपको बताएंगे कि आखिर इंटल ने अल्ट्रा प्रोसेसर में क्या क्या दिया है तो इसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो लाइक कर लो ताकि आपको वह भी अपडेट जल से जल मिल जाए थैंक यू